माता पिता की मूरत है गुरु, इस कलयुग में भगवान की सूरत है गुरु। आदरणीय शिक्षकों और मेरे सभी साथियों को सुप्रभात और प्रेम भरा वंदन। आज 5 सितंबर को हम सब यहाँ शिक्षक दिवस के उपलक्ष्य में एक साथ एकत्र हुए हैं। सबसे पहले यहाँ मौजूद सभी शिक्षकों को मेरी तरफ से शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। इस अवसर पर मैं आप सबकी आभारी हूँ जो आपने मुझे मेरे विचार आप लोगों के समक्ष रखने का अवसर दिया। इस दिन को हम हर वर्ष 5 सितंबर को बड़े धूमधाम से मनाते हैं और गुरुओं का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। सभी शिक्षकों का सम्मान और धन्यवाद करते हैं। भारत में शिक्षक दिवस का अपना एक बहुत अलग ही महत्व है। इस दिन देश के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म हुआ था। डॉक्टर राधाकृष्णन एक विद्वान और बहुत बड़े शिक्षक थे। उन्होंने अपने जीवन के 40 वर्ष एक शिक्षक के रूप में व्यतीत किए और अपने दायित्वों को पूरा किया। शिक्षा के क्षेत्र में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। उनकी शिक्षा के प्रति लगन और शिक्षकों के प्रति आदर को देखते हुए उनके जन्मदिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। हमारे माता-पिता हमें जन्म देते हैं, वहीं शिक्षक हमें सही और गलत का फ़र्क बताकर हमारे चरित्र का निर्माण करते हैं। शिक्षक सही मार्गदर्शन के साथ हमारे भविष्य को उज्जवल बनाते हैं। इसलिए कहा जाता है कि शिक्षकों का स्थान हमारे माता-पिता से भी ऊपर होता है। कहा भी जाता है, गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर् देवो महेश्वरा गुरुर् साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। इसका अर्थ है गुरु ब्रह्मा के समान है, गुरु विष्णु के समान है, गुरु ही महेश्वर यानी शिव के समान है। गुरु सभी देवों में श्रेष्ठ परब्रह्म के समान है। ऐसे गुरु को हमारा नमन है। महान कवि कबीरदास जी ने भी कहा है, सब धरती कागज करूं लिखनी सब बन राय, सात समुंदर की मसी करूं गुरु गुण लिखा न जाए। इसका अर्थ है सब पृथ्वी को कागज, सब जंगल को कलम, सातों समंदर को स्याही बनाकर लिखने पर भी गुरु के गुण नहीं लिखे जा सकते।
शिक्षा के बिना हम अपने जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। जिस प्रकार हमारे शरीर को भोजन की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार हमें जीवन में आगे बढ़ने और ऊंचाइयों को हासिल करने के लिए शिक्षा की ज़रूरत होती है। सभी छात्रों को निस्वार्थ भाव से एक शिक्षक ही शिक्षा प्रदान कर सकता है। शिक्षक हमारे अंदर की बुराइयों को दूर कर हमें एक बेहतर इंसान बनाते हैं। हमारे जीवन में शिक्षकों के इस योगदान के लिए हमें अपने शिक्षकों का हमेशा आदर और सम्मान करना चाहिए। शिक्षक दिवस पर मैं सभी शिक्षकों का आभार व्यक्त करती हूँ। एक बार फिर से आप सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक बधाई। Hey guys, if you like my videos then please do subscribe my channel. Thank you so much.